नमस्कार, मेरा नाम दयावन्दी अगरवाल है, मैं बीए, बीएट और एमे पॉलिटिकल साइंस हूँ इसके साथ ये साथ मैंने जेविटी का प्रेशिक्षिन भी किया है और मुझे टीचिंग का 14 साल का एक्सपेजियन्स है मेरे जिले का नाम शिमला है और मैं शिमला जिले की टैसिल रूरू की रहने वाली हूँ मेरा जिला अपने सुन्दरवादियों, महंती और मिलंसार और इमानदार लोगों के लिए प्रसिद है यह फ्रटन के लिए भी प्रसिद है और देवुमी के नाम से भी जाना जाता है इसके साथ एक और बात है जो मेरे जिले को खास बनाती है वो है यहां पाय जाने वाले सेव के बगीचे मेरा जिला सेवों के लिए विश्वा प्रसिद है मेरी पार्षाला का नाम राज़किये पार्टमिक पार्षाला सरास है इसमें 41 बच्चे शिक्षगरहन कर रहे हैं सभी बच्चे ग्रामिन परिवेश से समन्दित रखते हैं मेरी बच्चों के साथ जो समस्य थी वो थी कि मैं कैसे बच्चों को एक्टिव, एनर्जेटिक और स्टडी के लिए मोटिवेक करनी। मेरे पास इसके लिए प्रयाप्ट एक्टिविटी नहीं थी। मैं हिंदी, इंग्लिश, मैथ और EBS सब्जेक्ट पढ़ाती हूं। मैं टीलम का यूज भी गरती हूं। मैंने काफी टीलम बनाए लेकिन फिर इसके लिए हमारे पर प्रयाप्त संसादन ही होते थे, धन का अभाव रहता था। जब मैंने श्री अर्विन सोसाइटी के ZIIII कारेकरम का प्रशिक्शन लिया तो मैंने सीखा, मैंने पाया कि कैसे नवचार को बिना पैसे खर्च करके भी किया जा सकता है और अपने पढ़ा पlausक पर सुदार करने का एक मॉका दिया त Sverige नोगिफि आनलोड को सब्स नवचेखिए उनि उद्बरशाला की उन यूंको कैसे गुट्धी आके बिधर्विजो का इस तो मैं सुदार किया जा सकता है और बच Pode का पुई। पढ़ाने की शुदार किया demanding बच्चों को कैसे व और प्रस्टिक्शन से मुझे बहुती फायदा हुआ, मेरे दिमाग में जो भी आइडियास थे, वो आइडियास मैं बच्चों के साथ अच्छी तरह से अपलाई कर सकता है, अनलाइन स्टडी को भी कैसे इंट्रस्टिंग बनाया जा सकता है, इसको मैंने इस ट्रैनिंग से सी और मैंने बच्चों को अपने जो गाओं के छोटे छोटे ग्रूप्स थे, उसमें उनको बोला कि आप लोग कई तरह के अक्टिविटीज कर सकते हैं, और उसकी वीडियोस बनाकर शेयर कर सकते हैं, जैसे रोल प्ले कर सकते हैं, कुईस कंपिटिशन कर सकते हैं, आइस ची ने मेरा इसमें बहुती सहोग किया, उन्होंने यह प्रिशिक्शन बहुती सिंपल और साधारन रोचक तरिके से करवाया, उनकी कही हर एक बात हम लोगों को समझ में आई, और मुझे अपनी टीचिंग को सुधार करने में मौका मिला, और सिखा मैंने कि अपनी ट दिखान से सुना, और उसमें जो भी कम्या थी, उसको उन्होंने ठीक करने में अपना पूरा सहोग दिया, मैंने इनोवेटी पार्शाला से अपने बचों के साथ कैसे गतिविधियां करनी चाहिए, और कैसे गतिविधियां क्लास में की जाती है, यह चीज़े अपने क्लास का समधान है, जैड आई आई, आई के द्वारा करवाएगे, प्रसिक्षन का उप्योग करके किया, जिस से बच्चे ऑनलाइन स्टडी के लिए भी मोटिवेट हुए और उन्होंने ऑनलाइन स्टडी में तूरा सहोग किया, मुझे मेरा जो विध्यालिया है, वो रोल मॉड स्टडी से लगातार जोडा रहा और हमने इस तिती में भी अपने बच्चों को पढ़ाई के लिए मूटिवेट किया, और एक्टिविटी के दवारा उनको पढ़ाई की तरह मूटिवेट करने का एक हमें यह जो प्लेट फॉर्म मिला वो श्री अर्विंच सोसाइटी जिन सांजा दने का अफसर दिया धन्यवां